हेलो एवरीवन, अब वो दिन आ गया है जिस दिन के लिए आप कई समय से इंतजार कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे और ईमानदारी से मेहनत कर रहे थे। आप देखिए, मैंने जो टाइटल लिया, मैं success be with you always, सफलता हमेशा आपके साथ होगी अगर आप सही मायने में और ईमानदारी से मेहनत करेंगे। और मैं श्योर हूं कि आप इस पेपर में कुछ मेरी बातें ध्यान से सुनिए, लास्ट मिनट में कुछ टिप्स देना चाहूंगा और इन बातों को फॉलो करिए। मेहनत आपने कर ली है और मेहनत का रिजल्ट जब अच्छा आता है जब हम कुछ इंपॉर्टेंट बातों को ध्यान रख के चले। मतलब कई बच्चे बहुत मेहनत करते हैं, फिर भी कई बार उनको वो सफलता नहीं मिलती जिसके लिए वो डिजर्व करते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि वो फेल्यूर है, उसके पीछे कई सारे फैक्टर्स होते हैं। जैसे आप सबने साल भर इतनी मेहनत की, साल भर, छह महीने, दो साल, जितना भी समय आपने दिया, ऑब्वियसली मेहनत की होगी, पर अब आपको इस सब मेहनत का एक अच्छा रिजल्ट आप उम्मीद कर रहे हैं, बिल्कुल सही बात है, करना भी चाहिए। पर इस रिजल्ट के पीछे कुछ एक चीजें आप ध्यान रखिए। जैसे आप जब पेपर देने जाने वाले हैं, मंडे को आपको पेपर देना है, दो बजे पेपर है, एक अच्छी नींद बहुत इंपॉर्टेंट होती है। यानी आपने इतनी जो मेहनत की है, इस मेहनत को आप पेपर में दो घंटे पूरी तरह से निकाल पाए, उसके लिए आपके ब्रेन का पीस होना बहुत जरूरी है। तो सबसे पहले मैं कहूंगा कि आप लोग एक अच्छी नींद लीजिए आज, जितनी अच्छी ले सकते हैं। सुबह भी आराम से उठिए और मंडे को उठने के बाद बिल्कुल भी पढ़ाई मत करिए। जितना ज्यादा आप अपने ब्रेन को अभी रेस्ट देंगे, मैं श्योर हूं कि पेपर में आपका ब्रेन उतना अच्छा परफॉर्म करेगा। इसीलिए मैंने बोला कि कई बार अच्छी मेहनत करने वाले बच्चे भी पेपर में बिगाड़ लेते हैं। वो केवल ये होता है कि थक चुके होते हैं, तो अपने दिमाग को थकाना नहीं है। दो बजे आपका पेपर है। दूसरी बात, जो जो रूल्स रेगुलेशन है उनको ध्यान रखिए। मतलब अपने साथ प्रॉपर सैनिटाइजर की बोतल, मास्क, ग्लव्स, पेन, पेंसिल, ये सब लेके जाइए। सेंटर पे टाइम पे पहुंचिए। कोशिश करिए किसी से बात ना करें, क्योंकि पेपर वाले दिन आप जितनी कम बात करेंगे उतना अच्छा है। कई बार एक थॉट भी हमारे पूरे कंसंट्रेशन को बिगाड़ देते हैं। जैसे आपने देखा होगा कभी अगर हमने रुके हुए पानी में स्टोन डालें, पत्थर तो बैठ गया पर वेव्स चलती रहती हैं। वैसे ही अगर आपने किसी से ज्यादा बात की और किसी ने कुछ ऐसा बोल दिया जो आपको डिस्टर्ब कर गया, तो पेपर संभालना मुश्किल हो जाएगा। ये कुछ छोटी-छोटी टिप्स हैं बट बड़ी इंपॉर्टेंट है। पेपर देखते ही हो सकता है जैसे ही आप पेपर खोलें, हो सकता है स्टार्टिंग के कुछ क्वेश्चन ना बने, ऐसा अक्सर होता है, ये बहुत ही कॉमन बात है। टेंशन मत लीजिए, एक डीप ब्रीथ लीजिए, अपनी आंखों को रब करिए। जब भी आपको लगे कि आप स्ट्रेस में आ रहे हैं, आप डीप ब्रीथ करिए। दस से तीस सेकंड की डीप ब्रीथ एक नई ऊर्जा, नई एनर्जी दे देगी आपको। ऐसा हर साल मैं बोलता हूं और कई बच्चे इसको फॉलो करते हैं, और जब वो निकल के बोलते हैं सर पांच क्वेश्चन नहीं बन रहे थे, आपकी बात याद आई कि डीप ब्रीथ लेना, उसके बाद एकदम बनने लगे। और पेपर को टू थ्री फोर राउंड में करने की कोशिश करिए। पहले क्या करना है या बाद में क्या करना है, नो रूल। जो आता है वो पहले करना है और जो नहीं आता उसमें बाद में टाइम इन्वेस्ट करके करने की कोशिश करना है। कितने परसेंट सिलेबस हुआ है थॉट लाना बंद कर दें क्योंकि अब कुछ हो नहीं सकता। क्या नहीं पढ़ा, स्टॉप, क्योंकि जो नहीं पढ़ा अगर उस पर सोचोगे तो जो पढ़ा है उस पर कंसंट्रेशन मुश्किल होगा। तो जो नहीं पढ़ा भूल जाओ, इसका रिवीजन कर लेते तो अच्छा होता, इसका कर लेते तो अच्छा होता, इस टॉपिक का ये फॉर्मूला देखना भूल गया। अभी मुझसे बच्चे बोल रहे सर ये दो तीन टॉपिक रहेगा रिवीजन करने के लिए, मैं आप बोलूंगा आप सब कुछ स्टॉप कर दीजिए। अगर सही मायने में आप अपना बेस्ट देना चाहते हैं तो एक चीज याद रखिए, जितना आता है उसके दम पे बेस्ट दीजिए। अब क्या होता है कि मैथ्स में कई बार आपको कई टॉपिक नहीं पढ़े होते आपने, फिर भी लॉजिक से आंसर दिए जाते हैं। लॉजिक मतलब होता है कि आपके पास स्ट्रांगली आप बोल सकते हो कि तीन ऑप्शन तो नहीं है, यही होगा। पर यह सब काम भी सेकंड राउंड थर्ड राउंड में करना है। पहले राउंड में मैं श्योर हूं कि 30 40 50 परसेंट तक तो आपको आता होगा, आप उतना तो करिए। और आप एक बात ध्यान रखिए, 40 से 60 परसेंट के बीच में सिलेक्शन होता है। इसका मतलब हमारे पास 40 से 50 परसेंट तक छोड़ने का स्कोप भी है। पर हम ये सब थॉट ना रखें, हमारा थॉट एक ही होना चाहिए कि हम अपना बेस्ट दें, जो आता है वो करें। I know कि अभी सिचुएशन थोड़ी कुछ स्टेट में प्रॉब्लम चल रही है, जो अभी नए रूल्स अग्निपथ को लेके जो नई चीजें आई तो कुछ लोगों को अलग अलग प्रदर्शन चल रहा है, कुछ स्टेट में ट्रेनें व्रेनों को आग भी लगाई जा रही है, ट्रांसपोर्टेशन की भी प्रॉब्लम है। पर इन सब प्रॉब्लम के बाद भी मुझे पूरी उम्मीद है कि आप अपने सेंटर पे पहुंच जाएंगे। सेंट्रल लेवल का exam है और इन सब के बाद भी आप अपना बेस्ट परफॉर्मेंस देने की कोशिश करेंगे और यही कोशिश होना चाहिए। देखिए कुछ चीजें आपके कंट्रोल में नहीं है और जो चीजें आपके कंट्रोल में नहीं है उस पर अगर हम ओवर थिंकिंग करेंगे तो प्रॉब्लम में आएंगे। तो आप सब लोग एक बात ध्यान रखिए कि किसी भी पेपर के लिए एक चीज सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो मैंने अभी बोला, ओवर थिंकिंग। ओवर थिंकिंग भी नहीं करना है, स्ट्रेस भी नहीं लेना, जितना पीसफुल माइंड से पेपर देंगे पेपर उतना अच्छा जाएगा। तो यही मेरी last minute tips है। एक बार फिर बोलूंगा, बिल्कुल स्ट्रेस मत लीजिए, एक पीसफुल माइंड से पेपर दीजिए, ओवर थिंकिंग मत करिए, रिजल्ट ओरिएंटेशन बिल्कुल मत देखिए कि मेरा होगा कि नहीं, इतने कम में क्या होगा मेरा, ये सब थॉट निकाल दीजिए। पिछले कुछ दिनों से मैं लगातार आपके साथ क्लास ले रहा हूं, बहुत सारी बातें ऑलरेडी बताई हैं। जो क्वेश्चन आपको लगे कि पेपर में इसका आंसर मैच नहीं कर रहा है, रॉन्ग है, लीव कर दीजिए। आप उसे लीव करें, अटेम्प्ट करें, आपको उसका कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि उस क्वेश्चन को कंसिडर ही नहीं करा जाता। कई बच्चे मुझसे पूछते हैं कि सर जो क्वेश्चन कैंसिल होंगे उनको अटेम्प्ट करने का फायदा होगा क्या हमें या नहीं? ना फायदा ना नुकसान। जिन क्वेश्चन में आपको ऐसा लगे लीव कर दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। और रूल्स रेगुलेशन जरूर पढ़िए। जब पेपर में आपको एक घंटे पहले बिठाया जाएगा, वो एक घंटा आपको कैसे निकालना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर उस एक घंटे में आपने अपने आप को पीसफुली मेंटेन रख लिया, माइंड को पीस रख लिया, तो समझ लीजिए कि आप जीत गए, आधी जंग वहीं पे खत्म हो जाती है। तो उस समय ही कई लोगों के मन में नेगेटिव विचार आते हैं। हम नेगेटिव विचार को कैसे रोकें?
निगेटिव विचार क्या? निगेटिव एक ही चीज होती है कि सिलेक्शन होगा कि नहीं, मैंने ड्रॉप लिया है, ये वो सब ड्रॉपर बच्चे और स्ट्रेस में रहते हैं कि ड्रॉप लिया पता नहीं क्या होगा, नहीं हुआ तो ये ड्रॉप खराब हो जाएगा। मैं एक चीज बोलूं सारे ड्रॉपर बच्चों को कि आपने ड्रॉप लिया है इस मीन्स कि आप मोर एक्सपीरियंस है, क्योंकि आप में से मैक्सिमम लोग जो ड्रॉप लेते हैं 90% लोग ड्रॉप वो लेते हैं जिन्होंने exam दिया होता है। तो आपने exam दिया है, पहले की मिस्टेक पता है, वही मिस्टेक दोबारा करोगे तो फिर ड्रॉप लेना पड़ेगा। तो अगर ड्रॉप नहीं लेना है तो आप याद रखिए आपका एक्सपीरियंस बाकी किसी बच्चे से ज्यादा है जो फर्स्ट टाइम दे रहा है। इसलिए इन सब विचारों को त्याग दें, छोड़ दें, अपनी डीप ब्रीथ करिए, आंखें बंद रखिए और जितनी डीप ब्रीथ करेंगे और पीसफुल रहें। बिल्कुल मत सोचो कि क्या होगा, पेपर कैसा आएगा, टफ आएगा, इजी आएगा, 19 आएगा, 20 जैसा आएगा, 21 जैसा, बिल्कुल नहीं। 22 का पेपर 22 जैसा होगा, सबसे अलग होगा। कुछ मत सोचें, एक पीसफुल माइंड के साथ पेपर दें और जो आता है उसको करते जाएं, जो नहीं आता उसको लीव करते जाएं। 50% भी लीव कर दोगे ना कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, पर 50% एक्यूरेट कर लो, काम आ जाएगा। और एक्यूरेसी पे थोड़ा ध्यान दें, प्लस माइनस की मिस्टेक होती है, इसलिए आप लोग को जो ब्लैंक पेज मिलते हैं उसकी कोई लिमिटेशन नहीं, कितने भी ले सकते हो, पर उस ब्लैंक पेज पर उस ब्लैंक पेज पर आप प्रॉपर और नीट एंड क्लीन लिखें जिससे प्लस माइनस की मिस्टेक ना हो। कई बार हमारे नीट एंड क्लीन नहीं लिखने से मिस्टेक होती है, ध्यान रखिएगा। और अपने साथ एडमिट कार्ड, आपका अपना आईडी प्रूफ, एडमिट कार्ड के ऊपर एक पासपोर्ट साइज की फोटोग्राफ, ये सब जो जो चीजें हैं वो सब लेके जाइए, पैनिक मत होइए। Once again all the best, आप लोग बहुत अच्छा कर सकते हैं और मुझे उम्मीद है आप करेंगे। पेपर के बाद फिर मैं आपके साथ शाम को मिलूंगा और पेपर को लेकर डिस्कस करूंगा। Thank you and once again all the best.